हेलो दोस्ता आज मैं लेके आया हूँ पहली बार एक स्मार्ट वाच की अन्बॉक्सिंग वीडियो और आप यहाँ पे देख सकते हैं सामने है फायर बोल्ड निंजा 2 स्मार्ट वाच आज की इस वीडियो में आपको इसकी अन्बॉक्सिंग करकर दिखाऊंगा और आपको ब देखिए तो यहां पर बॉक्स कंटेंड की बात करते हैं क्या क्या चीज़े आपको स्मार्ट वाच के बाक्स में मिलती हैं जैसे आप बॉक्स को उपन करते हों फर्स्ट आपको मिलता है एक स्मार्ट वाच देन उसके बाद भी मिलता है चार्जिंग के बुल जहां पर आप कोई भी चार्जिंग अडाप्टर को लगा के इस स्मार्ट वाच को चार्ज कर सकते हैं फिर उसके बाद भी आपको बहु redeem कर सकते हैं बट यहाँ पर दो चीज़े एक्स्ट्रा मिलती है जो कि आपके लिए बहुत ही फाइदे मन्द है अगर आप जी अप्लिकेशन यूज करते हो तो यहाँ पर फ्री जी फाइब प्रिमियम सब्सक्रिप्शन मिलती है एक मैने की वन मन्त की तो यहाँ पर वो भी redeem क की बात करते हैं तो आप यहाँ पर दीखिए कुछ इस तरह से आपको यह देखने को मिलती है और जो इसका डिस्प्ले है आपको 1.3 इच की HD फूल टच डिस्प्ले मिलती है राइट सेट में आपको पावर बटन मिलता है और आप यहाँ पर दीखिए जो इसका बैक सेड है कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा फायर बोल्ड और डिजाइन जो है यह मुझे बहुत ही अच्छा लगा है और जो कॉलेटी है यह भी मुझे बहुत ही अच्छी लगी है कलर जो है गोल्डन और आपको इसमें दो कलर्स मिलते हैं गिरीन और डिब ब्लैक यहाँ जहाँ पर इस स्मार्ट वाच को यूज करने से पहले मैं आपको इसके सारे फीचर्स बता देता हूँ इसमें आपको 30 स्पोर्ट्स मोड मिलते हैं SPO2 मॉनिटरिंग और सबसे हाइलेटिंग फीचर है इस स्मार्ट वाच का हो है स्मार्ट नॉटिफिकेशन जहाँ पर आप यहाँ पर म्यूजिक कंट्रोल भी कर सकते हैं इस वाच के तुरो रिमोट क्यामरा है बहुत सारे आपको इसमें आप्शन मिलते हैं जो के बहुत ही अच्छे हैं तो चलिए अब मैं आपको दिखा देता हूँ तो यहाँ पर आप देखिए जो डिस्प्ले व्यू है कुछ इस तरह से आपको इस वाच में मिलता है अगर आप राइट राइट से स्वाइप करते हो तो आपको यहाँ पर स्वाइप करते हो तो आप देख सकते हैं ब्राइटनेस कंट्रोल और साथ में यहाँ पर कुछ फूचर से जो यहाँ पर दिखा रहा है सेडिंग को ऑप्शन ह totally आपको एक smart phone की तरह ही दिखने लगेगा and अगर आप नीचे से swap up करते हो तो यहाँ पर आपको सारे features मिलते है सबसे पहले steps, sleep, heart rate और sports then उसी की नीचे भी आपको बहुत सारे options मिलते है SPO2 और dedicated camera का भी आप यहाँ पर देख सकते है option है weather और भी आपको यहाँ पर नीचे message control, music control और साथ में breath, flashlight बहुत सारे options हैं इस smart watch में और यहाँ पर आप देख सकते हैं game का भी है जो कि आपको in build games मिलते हैं अगर आप खेलना है तो इस smart watch में खेल सकते हैं and last one है settings का जहाँ पर आपको alarm, condon, brightness, vibration, theater बहुत सारे option है, reset, power off भी अगर आपको इस smart watch को करना है तो आप यहाँ पर settings में आकर कर सकते हैं about बहुत सारे आपको इसमें features मिलते हैं इस smart watch में तो यहाँ पर आपने देखा मैंने आपको firebolt ninja 2 smart watch के बारे में सभी चीज़े बता दी है अगर आप मेरे opinion की बात करते हो तो definitely आप इस smart watch को ले सकती है क्यूंकि जो इसका price है यह बहुत ही कम है मेरे हिसाब से यह आपको सिर्फ 1600 रुपीस में smart watch मिलती है बट जो इसके features है यह बहुत ही अच्छे है बहुत सारे आपको इसमें options मिलते है और जो quality है यह भी मुझे बहुत ही अच्छी है और साथ में जो इसका look है यह भी बहुत ही अच्छा दिखता है अगर आपको यह smart watch पसंद आती है तो आप इसे definitely ले सकते है अगर आपको मेरे यह video पसंद आती है तो जरूर लाइक कीजिए आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए and again thanks for watching